इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि चार से छः साल की उम्र के बच्चों को खांसी होने पर तुरंत राहत पाने के लिए कौन सी दवाई दें। अगर सूखी खांसी है, अर्थात खांसी के साथ कफ नहीं आ रहा है, बलगम नहीं आ रहा है, तो सिरप टिक्सिलिक्स देना है, जिसका कंटेंट है chlorpheniramine maleate two M G per five M L, dextromethorphan hydrobromide five M G per five M L. अगर टिक्सिलिक्स ब्रांड नेम नहीं मिलता है तो इसी ब्रांड नेम की आप इसी कंटेंट वाली, इस ब्रांड नेम के अलावा इसी कंटेंट वाली दूसरी दवाई आप दे सकते हैं। सिरप टिक्सिलिक्स जो आप देंगे उसका खुराक आपको याद रखना है पाँच एम एल तीन में, दिन में तीन बार, पाँच पाँच एम एल आपको दिन में तीन बार देना है, सुबह, दोपहर और शाम को मिला के। अगर गीली खांसी हो, अर्थात खांसी के साथ अगर बलगम आ रहा हो, तो उस कंडीशन में एंटीबायोटिक के साथ साथ गीली खांसी के लिए सिरप देना है सोवेंटॉल एक्सपेक्टोरेंट सिरप, जिसका कंटेंट है ambroxol ten M G, guaifenesin twenty five M G, terbutaline zero point five M G. खुराक आपको याद रखनी है 2.5 एम एल अर्थात ढाई एम एल दिन में तीन बार। अगर खांसी बहुत ज़्यादा है और मुख्य लक्षण खांसी के रूप में ही दिखाई दे रहा है तो खांसी को जड़ से ख़त्म करने के लिए सिरप ओडोक्सिल देना है, जो कि एक एंटीबायोटिक है, जिसका कंटेंट है सेफेड्रॉक्सिल 125 mg। खुराक आपको याद रखनी है पाँच एम एल, पाँच पाँच एम एल दिन में तीन बार। अगर खांसी के साथ नाक बह रहा हो, सर्दी हो, तो उस कंडीशन में सिरप विकोरील भी देना है। विकोरील डीएस खुराक आपको याद रखनी है पाँच एम एल दिन में तीन बार। क्लोरफेनिरामिन मेलिएट, इसका, इसके कंपोजिशन को भी आप थोड़ा ध्यान में रखिए। Chlorpheniramine maleate two M G per five M L, phenylephrine five M G per five M L, paracetamol ढाई सौ M G per five M L, sodium maleate sixty M G per five M L. इस कंपोजिशन में अगर आपको कोई दूसरे ब्रांड नेम की दवाई मिलती है तो भी आप उसे ले सकते हैं। खांसी होने पर बच्चे को कोल्ड ड्रिंक और ठंडे जूस, ठंडी चीज़ें, तेल वाली चीज़ें, तली हुई चीज़ें, ऑयली फूड बिल्कुल ना दें। अगर खांसी बहुत सीवियर है और इन दवाइयों से कंट्रोल नहीं हो सकती तो तुरंत राहत के लिए एंटीबायोटिक इंजेक्शन दिया जाता है। आप किसी भी डॉक्टर के पास जाएंगे तो सेफेंट्रल 125 mg इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन बच्चे को लगाया जाएगा। तो ऐसे सिचुएशन में आप आसपास के कोई भी जनरल प्रैक्टिशनर, जनरल फिजिशियन को रेफ़र कर सकते हैं। अगर और कोई सीवियर कंडीशन होगी तो वो आपको बता देंगे किसी पीडियाट्रिशियन के पास जाने के लिए।